नमस्कार प्यारे साथियों, रोजगार लाइव चैनल में आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो सेशन में हम बात करेंगे एक बहुत ही बेहतरीन वैकेंसी को लेकर जो DSSSB की तरफ से निकाली गई है। इस वीडियो सेशन के अंदर मैं DSSSB Warder की पोस्ट के लिए डिटेल से जानकारी देने वाला हूं। बहुत ही शानदार वीडियो सेशन होने वाला और ये शानदार वैकेंसी है। किस प्रकार से आपका सिलेक्शन होगा और क्या-क्या स्टेप आपको फॉलो करने हैं, कौन अप्लाई कर सकता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सिलेबस क्या रहने वाला है, किस प्रकार से इसका एग्जाम होता है, ये सारी चीजें हम इस सेशन के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही अच्छी वैकेंसी है और आपके सामने है इसका नोटिफिकेशन जो 10/11/2023 को डिक्लेयर किया गया था। यहां पर सबसे पहले बात करें ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की, तो 21 नवंबर 2023 से लेकर आप 20 दिसंबर 2023 तक इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ये इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स है, इनको आप जरूर ध्यान रखना है। चलिए इसके बाद में आगे बढ़ते हैं। तो आगे यहाँ पर वेरियस पोस्ट के लिए ये नोटिफिकेशन डिक्लेयर किया गया है, लेकिन इस वीडियो सेशन में मैं आपको जो वार्डर की पोस्ट है उसके लिए डिटेल से इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। तो यहां पर आप देख सकते हैं जो वार्डर की पोस्ट है उसके बारे में हम डिटेल से बात करेंगे। Warder reserved for male only, ये खाली मेल कैंडिडेट के लिए, फीमेल इसके अंदर आवेदन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और इसके अंदर मैं बात करूं टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की, तो काफी अच्छी इसमें पोस्ट आपको दी गई है। टोटल 164 पोस्ट के लिए, यानी 164 पोस्ट के लिए जो नोटिफिकेशन डिक्लेयर किया गया है इस पोस्ट के लिए, तो नंबर ऑफ वैकेंसी 164 इसके अंदर रहने वाली है, ठीक है। इसके बाद में बात करें तो इसके अंदर जो है आगे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और एज लिमिट की बात करें। देखिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसके अंदर आपका 12वीं पास होना जरूरी है। अगर आप किसी भी बोर्ड से 12वीं पास है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और इसमें हाइट की बात करें तो 170 सेंटीमीटर इसमें आपकी हाइट होना चाहिए। अगर आप किसी रिजर्वेशन कैटेगरी से, ट्राइब, गोरखा, गढ़वाली एरिया से बिलोंग करते हैं तो इसमें जो आपको हाइट में 5 सेंटीमीटर की छूट मिल जाती है। इसके बाद बात करें चेस्ट की, तो इसमें आपका चेस्ट 81 टू 85 सेंटीमीटर रहने वाला है। 5 सेंटीमीटर का फुलाव जो है, एक्सपेंशन है, वो होना जरूरी है। इसके बाद में बात करें मेडिकल स्टैंडर्ड की, तो आपका विजन जो है वो सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए विदाउट ग्लासेस, और बाकी जो है कलर ब्लाइंडनेस की दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आपकी मेंटल हेल्थ जो है वो एकदम अच्छी होना जरूरी है। इसके बाद में आके बात करें फिजिकल स्टैंडर्ड की, तो फिजिकल स्टैंडर्ड में इसमें 1600 मीटर की रेस आपको 6 मिनट के अंदर पूरा करना है। इसके बाद में इसमें 13 फीट लॉन्ग जंप आपको करना है, यानी 13 फीट का लॉन्ग जंप करना है। इसमें आपको 3 चांस दिए जाएंगे। उसके बाद में इसमें एक हाई जंप भी दिया गया है। हाई जंप की बात करें तो 3 फीट 9 इंच का इसके अंदर क्या रहेगा, हाई जंप रहने वाला है। इसके अंदर भी आपको 3 चांस दिए जाएंगे, ठीक है। और इसके बाद में फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट जैसे ही आप पास करोगे उसके बाद में जो है आपका एग्जाम कंडक्ट इसके अंदर करवाया जाएगा। और जो रेस है उसके अंदर आपको छूट भी मिल जाती है एज ग्रुप के अकॉर्डिंग, वो भी आप यहां पर देख सकते हैं। इसके बाद में लॉन्ग जंप के अंदर भी एज के अकॉर्डिंग, हाई जंप के अंदर भी एज के अकॉर्डिंग जो छूट है वो दी जाती है, जो एक्स सर्विसमैन और स्पेशल कैटेगरी के पर्सन होते हैं उनके लिए है।
ठीक है, इसके बाद में यहाँ पर हम आगे बात करें, देखिए एक्सपीरियंस बिल्कुल भी इसमें कुछ नहीं मांगा गया है, खाली आप बारहवीं पास है तो आप इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। और ये जो है दिल्ली प्रिजन के लिए पोस्ट आपकी निकाली गई है। ठीक है, ये किसके लिए पोस्ट है, वार्डर की पोस्ट है और ये दिल्ली प्रिजन के लिए पोस्ट आपकी निकाली गई है। ठीक है, जेल के लिए पोस्ट आपकी निकाली गई है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं तो आगे यहाँ पर हमें एप्लीकेशन फीस बताई गई है, मात्र इसमें सौ रुपए एप्लीकेशन फीस इसके अंदर रखी गई है। ठीक है, और इसके बाद में बात करें एग्जामिनेशन की, तो इसके अंदर आपका एक ही एग्जाम होने वाला है। देखिए एग्जाम किस प्रकार से कंडक्ट होगा इसके बारे में बात कर लेते हैं। वन टीयर है और ये जनरल आपका इसके अंदर एग्जाम होने वाला है। आपकी पोस्ट यहाँ पर एक सौ तेरह बट्टा तेईस दी गई है। दो घंटे का पेपर होगा, 200 सवाल पूछे जाएंगे, 200 मार्क्स का आपका पेपर इसके अंदर होने वाला है। ठीक है, तो 200 मार्क्स का पेपर जो होगा उसके अंदर कुल पांच सेक्शन आपको दिए जाएंगे। सेक्शन वन में जनरल अवेयरनेस के 40 सवाल आपसे पूछे जाएंगे। फिर सेक्शन टू में general intelligence and reasoning ability के 40 सवाल पूछे जाएंगे। उसके बाद अर्थमेटिकल एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी के 40 सवाल, फिर test of Hindi language Hindi के 40 सवाल, उसके बाद में इंग्लिश के 40 सवाल आपसे पूछे <clears throat> जाएंगे। इस प्रकार से टोटल पांच सेक्शन होंगे और प्रत्येक सेक्शन में 40 सवाल, तो कुल आपके कितने सवाल होंगे, 200। तो 200 सवाल आपके पेपर में आने वाले हैं। पेपर आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर आएगा, यानी सवाल आप हिंदी में भी पढ़ पाओगे और इंग्लिश के अंदर भी पढ़ पाओगे। इस प्रकार से आपका ये पेपर होने वाला है। तो पेपर प्लस फिजिकल इसके अंदर आपका रहने वाला है। इसके बाद में आपका मेडिकल होगा और मेडिकल होने के बाद में इस, इसमें आपका क्या हो जाएगा, फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। तो मैंने इसके बारे में डिटेल से आपको जानकारी दे दी है। अगर आप ज्यादा से ज्यादा कमेंट करोगे तो आपके लिए सिलेबस को लेकर और आगे के कंप्लीट प्रोसेस को लेकर हम बात करेंगे। और सैलरी इसमें पे लेवल थ्री के अकॉर्डिंग आपको मिलेगी, लगभग इक्कीस हजार नौ सौ के आसपास से आपकी जो सैलरी है वो इसके अंदर शुरू होने वाली है। और ये परमानेंट गवर्नमेंट आपकी जॉब रहने वाली है। दिल्ली के अंदर ही आपको सर्विस करनी है। आगे आपको जो भी जानकारी चाहिए उसके लिए आप कमेंट कर सकते हो, मैं नेक्स्ट वीडियो सेशन में आपको बताने की कोशिश करूंगा। उम्मीद करता हूं ये सेशन आपको अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और नए हैं चैनल पर तो जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके, thank you, धन्यवाद।